नमस्कार साथियों, तो चलिए आज हम लोग एस जयशंकर के बारे में बात करेंगे। और अभी आप जानते हैं कि हमारे विदेश मंत्री हैं, इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे और देखेंगे कि आखिर विदेश सचिव से और आप देखेंगे कि विदेश मंत्री तक इनका किस तरह से सफर रहा है और इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, उन पर भी हम लोग बात करेंगे। आपको स्क्रीन पर दिख भी रहे होंगे विदेश मंत्री साहब। और इस तरह के देखिए, जब किसी व्यक्ति को विदेश मंत्री का पद दिया जाता है तो आप देखिए हमारी विदेश नीति काफ़ी इफेक्ट करती है, बहुत कुछ मायने रखने लगती है, क्योंकि इन्हें विदेशों के बारे में आप देखिए और विदेशों में जो भी एक तरह से आप नज़रिया रहता है, इन्हें काफ़ी हद तक मालूम होता है। अब आप देखिए कि आठवीं पास या दसवीं पास या बारहवीं पास, इस तरह के नेताओं को अगर आप लोग विदेश मंत्री का पद दे देंगे तो आप समझ सकते हैं क्या असर होगा। और ये है कि याद रखिए, सिविल सर्वेंट रहे हैं तो मुझे लगता है कि बेहतर ये चला पाएंगे और विदेश नीति बना पाएंगे। तो इनका पूरा नाम है सुब्रमण्यम जयशंकर और इनका उपनाम है एस जयशंकर। एस जयशंकर के नाम से आप लोग इन्हें जानते हैं। इनका जन्म होता है 9 जनवरी 1955 में और इनका जन्म स्थान है नई दिल्ली में, भारत में। इनके पिता की बात करें तो के सुब्रमण्यम इनके पिता का नाम, जो पत्रकार और सिविल सेवक थे। और इनकी माता सुलोचना, पति की पत्नी की बात करें हम लोग तो क्योको जयशंकर इतनी इनकी पत्नी का नाम है। इनके दो बेटे हैं, ध्रुव शंकर जयशंकर और अर्जुन जयशंकर, और बेटी का नाम है मेधा जयशंकर। अगर हम लोग एस जयशंकर की शिक्षा की बात करें तो एयरफोर्स सेंट्रल स्कूल नई दिल्ली से ये अपनी शुरुआती शिक्षा लेते हैं। उसके बाद आप देखेंगे आगे की शिक्षा के लिए सेंट स्टीफन्स कॉलेज नई दिल्ली में एडमिशन लेते हैं और यहाँ से भी पढ़ाई करते हैं। और जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय जेएनयू नई दिल्ली से भी इन्होंने पढ़ाई की हुई है। अगर आप लोग शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आप देखेंगे सेंट स्टीफन कॉलेज नई दिल्ली से इन्होंने स्नातक किया हुआ था। राजनीति विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में इन्होंने एमए भी किया हुआ है और नई दिल्ली से परमाणु कूटनीति में भी इन्होंने पढ़ाई की हुई है। 1977 में इन्होंने जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से एमफिल भी किया हुआ है। 1981 में जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से इन्होंने पीएचडी भी की हुई है। तो आप कह सकते हैं कि काफ़ी पढ़े लिखे अब हमारे विदेश मंत्री हैं और विदेश नीति को बेहतर समझते भी होंगे। व्यवसाय की बात करें तो भारतीय राजनयिक हैं और राजनेता बन चुके हैं, आप देखते हैं, और भारतीय जनता पार्टी बीजेपी से जुड़ चुके हैं ये।
इन्हें पुरस्कार 2019 में इन्हें भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है इनके काम के लिए। और याद रखिए, भारतीय विदेश सेवा में इनका चयन हुआ था 1977 बैच के हैं, 1977 बैच के। और आप देखेंगे इनके प्रमुख पदों को अगर आप देखें तो आपको मालूम चलेगा कि उन्नीस सौ उन्यासी में उन्हें मास्को में भारतीय मिशन का प्रथम सचिव नियुक्त किया गया था। कब? उन्नीस सौ उन्यासी की बात है, मास्को यानी कि रूस की बात हो रही है। फिर आप देखेंगे 1985 में वह वॉशिंगटन डीसी में भारतीय दूतावास के प्रथम सचिव बनते हैं। फिर 1988 में वह भारतीय शांति सेना के राजनीतिक सलाहकार और श्रीलंका में भारतीय मिशन के प्रथम सचिव बनते हैं। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ छियानवे में वह टोक्यो में भारतीय दूतावास के उप प्रमुख बनते हैं। सन 2000 में वह चेक गणराज्य में भारत के राजदूत बने। फिर आप देखेंगे 2004 में उन्हें नई दिल्ली के विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव के रूप में नियुक्ति मिली थी। फिर आप देखेंगे 2007 में एस जयशंकर को सिंगापुर में भारत के उच्चायुक्त पद का कार्यभार सौंपा गया था। 2009 में आप देखेंगे उन्हें साढ़े चार साल के कार्यकाल के साथ चीन में भारत के सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले राजदूत के रूप में जाना जाता है। चाइना हमारा पड़ोसी है ना, उसी देश में। फिर आप देखेंगे सितंबर 2013 में उन्होंने संयुक्त राज्य अमेरिका में भारत के राजदूत राजदूत के रूप में काम किया हुआ है। और फिर आप देखेंगे उन्नीस जनवरी, उनतीस जनवरी 2015 को डॉक्टर एस जयशंकर को भारत के विदेश मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था। और आप देखेंगे 28 जनवरी 2015 की बैठक के बाद उन्हें उनकी नियुक्ति की घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में की गई थी। इनके राजनीतिक की अगर हम लोग यात्रा की तो बात करें तो दो मई 2019 में उन्हें विदेश मंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी के मंत्रिमंडल में शामिल किया गया। और आप देखें गुजरात से राज्यसभा चुनाव जीतने के बाद 8 जुलाई 2019 को उन्होंने राज्यसभा सदस्य के रूप में शपथ ली। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर आपको मंत्री बनना है या आप देखिए कि आप लोगों को प्रधानमंत्री बनना है तो आपको किसी सदन का सदस्य होना चाहिए, फिर चाहे लोकसभा चाहे राज्यसभा। और याद रखिए जिस समय आप लोग मंत्री पद या प्रधानमंत्री का पद संभाल रहे हैं ना, उस समय जरूरी नहीं है कि आप किसी सदन के सदस्य हों, लेकिन छह महीने के अंदर आपको सदस्य बनना अनिवार्य रहता है। तो आप सभी जानते हैं कि मई 2019 में इन्हें विदेश मंत्री बना दिया जाता है, लेकिन जिस समय ये विदेश मंत्री बनते हैं उस समय आप सभी जानते हैं कि किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे। 2019 में जुलाई में ये राज्यसभा के सदस्य बनते हैं। और राज्यसभा सदस्यों का चुनाव आप जानते हैं कि एमएलए के द्वारा होता है, विधायकों के द्वारा होता है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो यही कहानी है हमारे विदेश मंत्री साहब की, और अच्छा काम भी कर रहे हैं, अच्छी विदेश नीति बनाई जा रही है और उस पर अच्छी चर्चा वर्चा की जा रही है, और इसीलिए आप देखिए काफ़ी विदेश नीति में बदलाव देखा जा रहा है। चलिए खैर, और किसी के बारे में बात करनी हो तो उसका नाम बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे।